पहले कॉलर हैं Amit UP से हमारे साथ स्वागत है famic juin आपका जी बताइसे सब्सवाल कीजिए ये गुटने में दर्दाए आ काले कंताँ के लिए बटाया था थेज आवाज में बात कीजिए गुटने में दर्द है, गुटने में. गुटने में दर्द है, उम्र क्या है आपकी? दे. मैं मम्मी के लिए बां कर रहूंगा है, मम्मी की उम्र है 53. ठीक है. ठीक है. हम दिखे, गुटने के दर्द और जोडों का दर्द, या कमर, या डिस्क का दर्द, या हाथ का दर्द, म material, जो मैं शायद अपने हर program में एक से ज्यादा बार बताता हूँ कि आप वो इस्तेमाल करें, वो रो material का नाम भी तक्रीबन ज्यादा तर लोग जानते हैं, जो नहीं जानते हैं, उनके लिए बार रहा, मुझे बताना पड़ता है, कि एक गौंद सेह, यानि काला गौंद के नाम से मिलता है, it कड़वा होता है, और लेकिन जतना कड़वा है, इतना ही पाइद बढ़ जयादा इस्तिमाल होने वाला गउंद है, यह मिलता मुख्किल से है और नकली भी मिल जाता है कभी, तो असली लें और रो لے لوگ کہتے ہیں کہ پسا پسایا دے تو مت لیجے. تو اپنی ممی کو آپ سو دو سو گرام خرید لیں گے. اور آدھا گرام صبح آدھا گرام شام کھانے کے بعد ہی دینا ہے. پانی سے یا بغیر چربی کے دوس سے یا آپ رئیس ہیں تو جوسے بھی دے سکتے ہیں. تو اس کو نا ہم سو دو سو گرام ختم کرتے کرتے اپنے مریض کا ٹھیک होना मुम्किन होता है चलिए इसी के साथ next caller है सुष्मा दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है सुष्मा जी आपका मैं अपनी मम्मी के अपनी इतनी बुद्र मम्मी के बहुत अच्छा लगा मुझे के आप अपनी इतनी बुद्र मम्मी के का ख्याल कर रहे हैं सब बच्चे ऐसे नहीं होते के अपने हुद्रों का इतना ख्याल कर रहे तो आपके लिए बहुत खुश्खबरी है उपर वाला आपका बड़ा मदद करेगा इनकी दुआएं आप लेंगी और इतना जरूर हो जाएगा के वो आसानी से चल फिर सकें चीजें बता देता हूं किसी को रो मेटरियल बता देता हूं तो वो बुरा भी मानता है कि कोई दवा ही बता देते इसलिए कभी कभी दवा भी मैं बताने लगा वरना मैं कभी बिल्कुल भी दवा नहीं बताता हूं तो रो मेटरियल तो यह है कि अभी मैं बता रहा था हमारे हैं से भी आप कोशिश कर सकते हैं हलाकि इसकी डिबांड बहुते मिलता बड़ी मिश्किल से आधा आधा गिराम अपनी मम्मी को दीजे आप्रेशन तो कराना नहीं और उनको इतना फायदा जरूर मुम्किन है कि वह आसानी से अपना सब काम कर सके और अगर यह आप नह अच्छा लगेगा कि जल्दी भी फायदा हो जाए तो चार-पांच महीने उनको इलाज जलू करें ताकि अब उनकी जिंदगी आसानी से गुजर सके हमारे साथ सरोज है कानपूर से स्वागत है आपका हालो हान जी बताईए सवाल कीजी जी मैं आपसे बात कर रहा हूं अधों नेतों में तद्रेयता और जुनों में डग रहता और अग्ष्ट बड़ा हुआ है और खार-ची बड़ा है ठीक है अब आपका नाख देख रहे हैं और गौंटिया मंगवा दिया अपका कम चीं से आपने बोला का शुरू किया अ अपने अबी श्रू नहीं आपने तो आया है. ठीक है, ठीक है ठीक है, अजिछ देखिए जो कोशिश करते हैं तो उनको चीज मिली जाती है, इसको पड़र बना लए है, और दो चुटकी, जितना चुटकी में आता न, ऐसी दो चुटकी सुबा, दो चुटकी शाम खाने के बाद लेना है, खरीब हैं तो पानी बगिर च्रबी के दूठ से या फिर रईस हैं तो जूस से भी ले सकते हैं जैसे आपको या कभी दूठ पानी कभी जूस ऐसे भी ले सकते हैं ये खतम होते होते आपका ठीक होना मुमकिन है कौलिस्टॉल बढ़ आए तो उसके लिए आप लेसन, अदरक, इतनी सारी डाला करि पाँच बार. और अजब फाइदा हो जाए, तो आप मुझे फोन करके बताएए कि आपको फाइदा हुआ के नहीं. और थाईराइट के लिए एक बना सकते हैं आप वो घर में ही बना सकते हैं गौन मौरिंगा सो गिराम और धनिया तीन सो गिराम आवला सो गिराम और मेथी सो गिराम इन सब को राव मैटेरियल ले पाउडर बनाएं एक चमश सुबा एक चमश शाम आप खाएं तीन गिराम या चार गिराम करीब और वो गो और आप देखेंगे कि यह 500 ग्राम नस्था खतम होते होते आपका थाइरेड की गोली डॉक्टर ने छुड़ा दी हर बार कम करता जाएगा हर महीने की और पुरानी महीने की आप रिपोर्ट को खुद चेक करें कि कितना फर्क पड़ रहा है और आप बहुत अच्छा लाएग हमारे साथ जुड़ गए है जी नमस्कार स्वागत है आपका है हालो है जी नाम बताइए कहां से बात कर रही है है तो मैं चैंसर मुझे हुआ था बाइलेटर सो मेरी सर्जवी वेज़ा हुई है तो अब मेरे दौनों बार्दों की स्टेलिंग है जी एज कितनी है आपकी एज शिक्स्टी फाइज है मेरी स्टेलिंग है उसके बाद से बाद से अब बड़ी लग्य है कि उपर वाले ने आपको इससे भी निजात दिलाए जो सबसे ज़्यादा खतरनाक बीमारी मानी जाती है दुनिया में और बहुत अपना खैर रखा करी है इसी तरह और जो स्टेलिंग है उसके लिए आप तो देखिए, पचास गिराम हल्दी और सो गिराम आपको लेना है, आप लिख लिजे, पचास गिराम हल्दी, सो गिराम आपको लेना है, अस्वा गंधा, जो अस्गन नागोरी भी कहते हैं, अस्वा गंधा एक मशूर बूटी है, लेकिन सब रो मेटरिल लेना है, पचास गि आवला, और दो सो गिराम और सो गिराम गॉण मौरइंगा. गॉण बॉरिंगा मुश्किल से मिलेगा, तो कोई बात नहीं है, जैकि असली ही लेना. कोई परिशानी हो तो हम से भी तलब कर सकते हैं. इन सब को आप पॉर्डर बनाएं और दो दो गिराम, तकरीब दो कैपसूल की बराबर सुबा शाम लिया करें. तो देखिए हल्डी बहुत किम्ती चीज़ है, जिसे हम आम तोर पर यूज़ करते हैं. लेकिन इसकी एक क्वांटिटी अगर इस्तिमाल की जाए तो इसमें कर्क्यूमीन नाम का एक पदार्थ, एक रसायन होता है, जो कैंसर से रौक्ताम क करता है, और अलसी भी एक ऐसी शेह है जो आपको इसकी की सूजन और किड्नी के फेल को ठीक करती है, इसके हर चीज़ के अपने अलग फायदे हैं, ये निस्खा बनाके आप रखें और रोज खाएं और खत्म होने तक आपके परिशाने ठीक होना मुमकिन है. जी, अधार साब को भी नमस्कार. जी, आदावर साब, बताएए, क्या सेवा है? मैं इसले बात करी जी लेकिन उस दिन मेरी बात नहीं हो भाई, आज मैं दुबारा आपके फिज्मत में हो, और मेरे दो तीन क्वेस्टन है था. जी, बताएए. पहला क्वेस्टन मेरा ये है, मैं मों का स्वात खिकर रहता है, भूकने से शाथ नहीं होता है. जी, बताएए, मैरे संधा जान था, उससे तो मुझे निजात मिल गए, लेकिन संधे दुखते हैं, मोटर साइकल चिलाते वक्ट दाएं संधे में दर्द होता है, बार बार जी. जी, जी, और तीसरा मेरा मेरी म सा महर예요 Jaya अब फिर फोड़ा बता वैंड, देखिए, मैं बताना शुरू करता हूं और आप लिकुना शुरू करें देखिए, आप के कंदे का दश्रू का दर्द और कहीं का भी दर्द और आपकी मुस्रीज के कमर कि कमार का दर्द और टांगों का दर्द या कहीं भी जर्द हो ये निस्खा एक है आप दोनों लोग खाना और ये दुनिया की बहतरी इंट्राव मैट्रियल मैं आपको बता रहा हूँ और वो यह है के गाउन सियाह यानि काला गाउन काला गाउन ऐसे सो दो सो गिराम खरीद और दोनों लोग आदा आदा गिराम सुबा शाम खाने के बाद पानी से बगर चर्बी के दूस से या रईस हैं तो जूस से भी ले सकते हैं या कभी दूद कभी पानी कभी जूस से भी ले सकते हैं ये आपकी मर्जी है लेकिन आप दोनों को छे से आट दिन मुझ से कुछ म कहना. क्योंकि ये औरिजिनल raw material है जो बहुत अच्छा काम करता है लेकिन च्छे दिन या आट दिन दस दिन बात काम करता है तो ये मैं सोचना कि आट दिन होगा है क्या कैसी चीज़ बता दे लेकिन इस से लोगों को फाइदा होता है. ये सो दो सो किराम खरीदने पर आप खत करने तक आप दोनों की को फाइदा मुम्किन है. आपके मिसिस के लिए एक हिदायत है कि वेस्टन ट्वालेट ऐसा कुर्सी वाला जो होता है वो घर में होना चाहिए उसी पर अपने फारिग हो लेटिन बात्रूम के लिए. ये जरूरी है. और बहुत मेहनत मत कराईए इये और इसको भी आप लिख लें. देखिए धनिया दो सो गिराम, सौफ दो सो गिराम और आमला दो सो गिराम और इसमें मिलाएए सौट सो गिराम और इसमें एक चीज़ और मिलाएए जो कहते हैं कलाउंजी का नमक. ये आसान जबान में कहते हैं जाकर सब समझ जाएं लेकिन इसका असली नाम है एस्टेक कलाउंजी. कलाउंजी का रसायन होता है. जो बहुत सारी हमें बहुत सारी कलाउंजी से अगर हमें दस बीस गिराम ही दवा होती है इसमे बनाएं घर में और आधा से एक चम्मश शुरू करें और इसका असर यह होता है कि जिस दिन से आप शुरू करते हैं पानी के साथ इस्तमाल करें उसी दिन से फाइदा शुरू हो जाता है और आपका मूँ का जायका भी बदलने लगता है और गैस, एसिडिटी, कव्ज, इंफ infection, पेट का infection, किड़नी infection, लिवर infection और हजम, मैदे की सूजन, आतों की सूजन, किड्नी की सूजन, इस सब ऐसे चले जाती है जैसे थी ही नहीं, आप इस पर भरोसा करें और उपरवाले से मदद मागें, आपका तीनों सवालों का जवाब हो गए, आप नुस्खा बनाएं, और मेरी दुआ है कि आपको फाइदा हो नेक्स्ट कॉलर है राज कुमार बंगाल से हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार सवाल कीजिए अपना इस पुलते हैं कि इतना बता है वान पॉइंट सेवें जी अच्छा कि नाइन कितना बता है वान पॉइंट सेवें जी अच्छा एज भी बता दीजए एज है 55 कितनी 55 55 अच्छा देखिए यह तीन रोग हैं आपको और एक दवा और यह बहुत सारे बर्दों में काम करती है एक तो आपका शूगर को लेबिल पर रखेगी और आपका क्रिटिन आइन को जरूरत के मताब ऊन पर लेगी यही जरूरी है के विए टिनायन यानि गुर्दे की गंध़िके की गंध़िकी गंध़िगी व 550 होनी चाहिए इस से जादा जो है वह रोग है तो आपको लेना आं सिरका जैतून का वर्यागर होता है जैतून का, जैतून इंडिया में पैदा नहीं होता दुनिया के सबसे बहतरी सिर्कों में कहलाता है, तीन चम्मच रात को सोते वक्त लिया करें, पानी में मिलाके, चोटे चाय के चम्मच, तो आपकी ये दोनों समस्या है, टीक होना मुम्किन है.